दोस्तों, यूनिवर्सिटी व कॉलेज के बीए, bsc, bcom के छात्रों के लिए बहुत बड़ी खबर है और उनकी परीक्षा को लेकर भी बड़ी अपडेट्स हैं, जो कि मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। तो कुल मिला के आपको वीडियो को पूरा देखना है, जिससे आप लोगों को घर बैठे परीक्षा से जुड़ी, एडमिशन से जुड़ी, रिजल्ट से जुड़ी सारी अपडेट मिलती रहें। इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे पर डे कोई अपडेट आए आप तक पहुंच जाए हो। ठीक है, पहले हम बात कर लेते हैं परीक्षा से जुड़ी अपडेट के बारे में। ठीक है, तो पहली बड़ी अपडेट ये है कि जो भी बीए, bsc, bcom के 1st year वाले छात्र हैं, जिनकी 2nd semester की परीक्षा होनी है, तो लगभग यूनिवर्सिटियों में इस समय एग्ज़ाम फॉर्म फिल किए जा रहे हैं और लगभग यूनिवर्सिटियों में जो क्वेश्चन का पैटर्न बहुत सारे छात्र जानना चाह रहे होंगे कि 2nd semester में जो परीक्षाएं होंगी ba 1st year वालों में या फिर bsc या फिर bcom में, वो किस प्रकार के क्वेश्चन हैं। जैसे कि लखनऊ यूनिवर्सिटी, ओके, और आगरा यूनिवर्सिटी, भीमराव अम्बेडकर यूनिवर्सिटी, ओके, और एक यूनिवर्सिटी और है, मुझे ध्यान नहीं है। इन यूनिवर्सिटियों ने कहा कि हम परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव यानी कि टिक करने वाले क्वेश्चन आएंगे और मार्कशीट पे परीक्षाएं होंगी। लेकिन वहीं पर जैसे कि अवध यूनिवर्सिटी, डीडीयू और एक दो यूनिवर्सिटी है जिन्होंने कहा है कि हम लिखित परीक्षाएं कराएंगे। तो कुल मिला के 6-7 यूनिवर्सिटियां ऐसी हैं जिन्होंने क्लियर किया है कि हम परीक्षाएं लिखित कराएंगे या फिर ओएमआर सीट पे कराएंगे। उसके लिए मैंने आपको इन्फॉर्मेशन किया है। बाकी की यूनिवर्सिटियाँ किस तरह की परीक्षाएं कराएंगी, यानी किस बेस पे परीक्षाएं कराएंगे, ऑब्जेक्टिव कराएंगे या फिर लिखित कराएंगे, इसके लिए आप लोग कमेंट करिएगा। अगर आप अपनी यूनिवर्सिटी से जुड़ी अपडेट चाहते हैं तो कमेंट करिएगा, तो मैं आपको बता दूंगा कि हाँ, आपकी यूनिवर्सिटी में इस प्रकार की परीक्षाएं होंगी और इस तरह के आप लोग एग्ज़ाम की तैयारी करिए। ठीक है, और अब हम बात कर लेते हैं कि एडमिशन से जुड़ी अपडेट के बारे में। तो दोस्तों, जो भी हमारे, अ, जो ट्वेल्थ कंप्लीट किए हैं तो वो जल्द से जल्द एडमिशन ले सकते हैं। लगभग यूनिवर्सिटियों में एडमिशन जो है वो ओपन है। और अब बात कर लेते हैं हम रिजल्ट की। तो दोस्तों, रिजल्ट से जुड़ी अपडेट मैं आपको बता दूं कि अभी एक यूनिवर्सिटी है कानपुर विश्वविद्यालय, जिन्होंने 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्रों का रिजल्ट है वो घोषित किया है और बाकी अभी कोई यूनिवर्सिटी ऐसी नहीं है जिन्होंने रिजल्ट को घोषित किया है। फिलहाल रिजल्ट की तैयारी में पूरी तरह है, जैसे भी आएगा हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में लिख दीजिएगा। ठीक है, इसी तरह परीक्षा से जुड़ी जो अपडेट आती रहती है हम आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करते रहते हैं। बड़ी अनाउंसमेंट ये है कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के जो भी छात्र हैं, फाइनल ईयर के अंतिम वर्ष के छात्र जो भी हैं, उनकी परीक्षाएँ जो हैं वो कल से प्रारंभ होने वाली हैं और सारी की सारी जो परीक्षाएँ हैं, यानी कि जो क्वेश्चन पेपर होने वाला है वो ओएमआर सीट पे यानी कि ऑब्जेक्टिव होने वाला है, नहीं ओएमआर सीट पे नहीं होगा, ऑनलाइन पेपर होंगे और सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होने वाले हैं। ठीक है, यानी कि परीक्षाएं लिखित नहीं, टिक करने वाला मामला होगा। तो पूरा का पूरा आप लोग देख सकते हैं, जो भी थर्ड ईयर के छात्र वो परीक्षा अपना अटेंड कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, अगर आपको कुछ और भी अपडेट चाहिए अपनी यूनिवर्सिटी या कॉलेज से संबंधित तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम आप तक अपडेट ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। ठीक है।